Start करते हैं क्लास की। आवाज़ प्रॉपर आ रही है? पाँच, ठीक है, पाँच अप्रैल को। इफ़तारा पाँच अप्रैल, मुस्कान मेरा तीन को है। आप लोग बता दीजिए जिनका जिनका एडमिट कार्ड आ गया है, किनका किनका एग्जामिनेशन कब है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो चलिए ये क्लास की शुरुआत करते हैं। ये क्लास आप सबके एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, निर्माण उद्योग, ठीक है। चैप्टर का नाम है आपका निर्माण उद्योग। चलिए इसको पढ़ते हैं। Theory + Test है। पहले हम लोग थ्योरी यहाँ पर पढ़ेंगे, फिर 55 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो 55 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसको भी साथ में यहाँ पर लगाएंगे। तो पहले थोड़ा थोड़ा सा थ्योरी पढ़ लिया जाए। इसकी एसपी नोट्स आपको मिल चुकी है, आपने एसपी नोट्स से पढ़ लिया होगा, एक बार यहाँ से आप रिवाइज कर लीजिए हमारे साथ में आप लोग, ठीक है। देखिए <clears throat> ठीक है, सेजल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब देखिए स्टार्ट करें क्लास की। मुस्कान, रुचि कुमारी, चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं। देखिए निर्माण उद्योग पढ़ रहे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें ऐसी है जो आपके एग्जामिनेशन में डायरेक्ट डायरेक्ट आपको देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे अगर बात करें कि जो आधुनिक भारत है, जो भारत में आधुनिक ढंग से है ना उद्योग व्यवस्था, उद्योग व्यवस्था तो भारत में बहुत पहले से चल रहा है, लेकिन आधुनिक ढंग से अगर उद्योग का जो विकास हुआ है सही मायने में, वो हमारा 1850 ईस्वी के बाद में हुआ है। 1850 ईस्वी के बाद से उद्योग का विकास जो है भारत में तेजी से पकड़ा है, ठीक है। 1850 ईस्वी के बाद से उद्योग की स्थापना के जो मुख्य कारक हैं, क्या-क्या चीज़ चाहिए कोई उद्योग अगर आप लगाना चाहते हो तो आपको सबसे पहले क्या चाहिए कि रॉ मटेरियल चाहिए। नहीं, रॉ मटेरियल से भी पहले आपको वो लैंड चाहिए जहां पर आप उस प्रोडक्ट या कोई आप जो है उसमें प्रोडक्ट डालना चाहते हो या कुछ आप फैक्ट्री डालना चाहते हो, कुछ बनाना चाहते हो, तो सबसे पहला रिक्वायरमेंट होता है लैंड, ठीक है। दूसरा होता है लेबर, ठीक है। पहला होता है लैंड, ठीक है। आप एनसीईआरटी की किताबों में देखोगे तो पहले इस तरह से दिया हुआ है कि हमको सबसे पहले लैंड चाहिए, फिर क्या चाहिए जी, फिर हमको लेबर चाहिए, फिर हमको चाहिए रॉ मटेरियल्स, रॉ मटेरियल्स कच्चे माल चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद हमको चाहिए इक्विपमेंट्स, जो आपके इक्विपमेंट्स हैं, जो मशीनें हैं वो चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या चाहिए, इसके अलावा आपको है ना, इसके अलावा आपको जो है कैपिटल चाहिए, कैपिटल, कैपिटल जिससे कि आप पैसों की मदद से प्रोडक्शन करवा सकें, लेबर को दे सकें, रॉ मटेरियल का पेमेंट कर सकें, मशीनों की जो टूट फूट है उसकी मरम्मत आप कर सकें, ये सब कुछ जो है कर सकें। तो उद्योग की स्थापना के मुख्य कारक क्या है? पहला तो कच्चा माल, दूसरा शक्ति का साधन होना चाहिए, पावर होना चाहिए आसपास में। पावर मतलब ऐसा नहीं कि आपके बदन में ताकत होनी चाहिए और आप जिम जाते हुए नहीं, पावर का मतलब हो गया कि इलेक्ट्रिसिटी वहाँ पर अवेलेबल होनी चाहिए अच्छे से, संचार का साधन हो, श्रम हो, बाजार हो और पूंजी हो। श्रम मतलब क्या, लेबर हो, बाजार मतलब जो प्रोडक्ट आप बनाएं बगल में कोई मार्केट हो जहां पर आप उस प्रोडक्ट को बेच सकें, ताकि वहां से तुरंत तुरंत प्रॉफिट आए और लगातार माल बिकता जाए और आप बनाते जाओ प्रोडक्ट को, ठीक है। और साथ ही साथ बहुत सारा पूंजी भी चाहिए, यानी कैपिटल आपको चाहिए, ठीक है। तो उद्योग की स्थापना के लिए ये सारे जो है मुख्य कारक हैं, ठीक है। कच्चे माल के आधार पर अगर देखोगे उद्योग को दो पार्ट में बांटा गया। कच्चे माल रॉ मटेरियल के आधार पर एक ऐसा भाग है जो जिसको हम लोग भारी उद्योग कहते हैं और दूसरा है हल्का उद्योग कहते हैं। तो दो भागों में इसको विभाजित किया गया है। आगे हम लोग थोड़ा सा और इसमें देख लेंगे। तो कच्चे माल के आधार पर भारी उद्योग और हल्का उद्योग में इसमें जो है डिवाइडेड किया गया है। भारी उद्योग वो उद्योग होगा जिसके, जिसका रॉ मटेरियल भारी होगा, जैसे आयरन एंड स्टील जो है ये आपका भारी उद्योग के अंदर में आता है। आयरन एंड स्टील जो इंडस्ट्री है ये भारी उद्योग के अंदर में आता है, क्योंकि इसका जो रॉ मटेरियल होता है वो काफ़ी भारी होता है और लार्ज स्केल पर इसको चाहिए होता है, बहुत कैपिटल इसमें लगता है, तो ये भारी उद्योग में आता है। दूसरा जो है, जो रॉ मटेरियल जहाँ पर छोटे होंगे, हल्के होंगे, है ना, जहाँ रॉ मटेरियल का मैनेजमेंट आसान होगा वो हल्का उद्योग कहलाएगा। अब देखो सूती वस्त्र उद्योग जो है, सूती वस्त्र उद्योग जो है आज भारत का सबसे विशाल उद्योग बन चुका है, ठीक है। और याद रखिएगा कि सूती वस्त्र उद्योग भारत का सबसे बड़ा सुव्यवस्थित उद्योग भी रहा है शुरू से ही। भारत के में सुव्यवस्थित उद्योग अगर कोई रहा है शुरू से तो वो क्या है, आपका सूती वस्त्र उद्योग है। कौन सा उद्योग है? सूती वस्त्र उद्योग है। तो सूती वस्त्र उद्योग जो है आज भारत का विशाल उद्योग है और सूती वस्त्र उद्योग का भारत, सूती वस्त्र उद्योग जो है भारत का सबसे बड़ा सुव्यवस्थित उद्योग भी है। अगर आपको पूछेगा कि कौन सी ऐसी नगरी है जिसे सूती वस्त्रों की महानगरी कहते हैं, तो याद रखिएगा मुंबई को, मुंबई को सूती वस्त्रों की महानगरी के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा कि देश का पहला जो वस्त्र पार्क बना, वस्त्र पार्क की जो स्थापना हुई वो तमिलनाडु के, है ना, तिरुपुर के, है ना, यहाँ पर देखिए तिरुपुर के कौन सी जगह है, एट्टीवर, एट्टीवरम, वरमपलायम, ठीक है, थोड़ा नाम का प्रोनाउंसिएशन डिफरेंस थोड़ा डिफिकल्ट है। तमिलनाडु के, है ना, तिरुपुर के एट्टीवरम वरमपलायम गांव में जो है किया गया था। देश का पहला वस्त्र वस्त्र पार्क जो की स्थापना जो है वो यहाँ पर किया गया था। भारत में पहला जूट कारखाना कब बना? 1855 ईस्वी में कोलकाता में बना। अगर पूछेगा जूट कारखाना कहां पर बना था तो आंसर होगा कोलकाता में। भारत का पहला जूट कारखाना, जूट मिल अगर पूछेगा तब तो कोलकाता दीजिएगा 1855 ईस्वी में। अगर आपसे पूछ ले कि सूती वस्त्र का मिल जो है सबसे पहले कहां पर बना तो आंसर क्या होगा, बंबई के अंदर में बना था। कहां पर बना था? बंबई के अंदर में। तो भारत में पहला जूट मिल का कारखाना 1855 में कोलकाता के निकट, है ना, रिसरा नामक जगह था, वहीं पर खोला गया था। और जूट से बने सामानों का अगर देखोगे तो 80% से अधिक उत्पादन जो है पश्चिम बंगाल के द्वारा होता है अभी के समय में भी। पाश्मीना ऊन के बारे में सुने हो, कई बार प्रश्न पूछेगा कि पाश्मीना ऊन जो है ये कहाँ से प्राप्त किया जाता है, क्या ये भेड़ से प्राप्त किया जाता है? नहीं, पाश्मीना ऊन जो है एक तरह की नस्ल, एक तरह की बकरी होती है, उस बकरी के बालों से प्राप्त किया जाता है, ठीक है, जो बहुत नर्म और मुलायम होता है और इस पाश्मीना ऊन का डिमांड जो है बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो पाश्मीना ऊन जो है ये बकरी से प्राप्त होने वाला एक ऊन है। जबकि अंगूरा ऊन का नाम सुना होगा, अंगूरा ऊन जो है ये खरगोश के रोए से, खरगोश के बाल से जो है ये प्राप्त किया जाता है। वहीं पर कृत्रिम धागे जो है पेट्रो रसायन के उत्पाद द्वारा तैयार किया जाता है कृत्रिम धागे को, ठीक है। तो ये कुछ कुछ इंफॉर्मेशन है, ध्यान में रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर कुछ इस्पात कारखाने हैं, जैसे राउरकेला इस्पात कारखाना है, ये किसकी कहाँ पर लगा है? तो आंसर होगा कि राउरकेला इस्पात कारखाना, नाम से ही पता चल रहा है ये उड़ीसा के अंदर में है। अच्छा, इस इस्पात कारखाने को बनाने के लिए टेक्नोलॉजी भारत को किसने दिया, किसने सहायता की? तो ये जो राउरकेला इस्पात कारखाना है ये जर्मनी की मदद से यहाँ पर लगाया गया है। किसकी मदद से? जर्मनी की मदद से लगाया गया है, ठीक है। अब देखो एक संस्था है भारत के अंदर में, नाम है भारतीय इस्पात प्राधिकरण। तो जितने भी तरह के इस्पात हैं, लौह इस्पात है, इसका जो रेगुलेशन है, मैनेजमेंट है, है ना, सारा प्रबंधन है, ये भारतीय इस्पात प्राधिकरण संस्था, इसी संस्था के द्वारा जो है लगाया जाता है, ठीक है। और आप देखोगे लौह इस्पात जो है, लौह इस्पात का ज्यादातर फैक्ट्री जितना भी संयंत्र है ये आपको छोटा नागपुर पठार की तरफ देखने को मिलेगा, क्योंकि रॉ मटेरियल भी आपको सबसे ज्यादा यहीं पर देखने को मिलता है, ठीक है। एक सवाल पूछा जाता है कि भारत का बर्मिंघम किसको कहा जाता है? तो याद रखिएगा जमशेदपुर को, जमशेदपुर को भारत का, है ना, वीवीआई में लिख लीजिए, जमशेदपुर को भारत का बर्मिंघम कहा जाता है, ठीक है। और भारत का प्रथम तांबा प्रगलन संयंत्र जो है वो घाटशिला नामक स्थान पर लगाया गया है, जो झारखंड के अंदर में है, ठीक है। और भारत की सबसे पुरानी तांबे की खान जो है, नाम है खेतरी माइंस, ये राजस्थान में। तो प्रश्न पूछा जाता है खेतरी माइंस कहाँ से है, कहाँ पर है? तो आंसर होगा राजस्थान में। खेतरी माइंस क्या है? तो ये भारत की सबसे पुरानी कैसी खान है? तांबे की खान है। भारत की सबसे पुरानी तांबे की खान है खेतरी माइंस। आगे बढ़ते हैं, भारत का पहला उर्वरक संयंत्र जो है, है ना, ये क्या है भैया, कहां पर है? रानीपेट तमिलनाडु में स्थापित किया गया है, ठीक है। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक देश है। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा क्या है? सीमेंट उत्पादक देश है। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक देश है। और पहला सीमेंट संयंत्र जो है भारत में सन उन्नीस सौ चार ईस्वी में चेन्नई में स्थापित किया गया था। वाराणसी में डीजल चलित रेल इंजन बनाने का कारखाना है। तो डीजल से चलने वाली जो रेल इंजन है वो कहां पर कारखाना है इसका? वाराणसी के अंदर में है। कई बार पूछा जाता है कि जमालपुर में क्या है, तो जमालपुर में रेलवे वर्कशॉप है, जो कि एशिया का सबसे पुराना वर्कशॉप है। तो ये भी आपका काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान में रखिएगा कि एशिया का सबसे पुराना वर्कशॉप, रेलवे वर्कशॉप वो कहां पर है? जमालपुर के अंदर में है ना। तीन पहिया स्कूटरों की निर्माण में भारत का संसार में जो है पहला स्थान है। और मारुति उद्योग जो है आपको कहां कहां देखने को मिलता है? तो गुड़गांव में देखने को मिलता है, दूसरा हरियाणा में देखने को मिलता है। सूचना और प्रौद्योगिकी उद्योग के को ज्ञान आधारित उद्योग भी कहा जाता है। सूचना और औद्योगिकी उद्योग को, प्रौद्योगिकी उद्योग को ज्ञान आधारित उद्योग भी कहा जाता है। इस उद्योग में सिर्फ और सिर्फ आपको ज्ञान लगते हैं। बैंगलोर को भारत का सिलिकॉन नगर कहा जाता है। कई बार पूछा जाता है सिलिकॉन नगर या सिलिकॉन वैली के नाम से भारत का सिलिकॉन वैली कौन सा है, ये पूछा है डीएलएड के अंदर में आपको प्रश्न पूछा है, तो आंसर क्या होगा? बैंगलोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बैंगलोर, ठीक है। सिलिकॉन सिटी क्या हो जाएगा? बैंगलोर हो जाएगा। यह भारत इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी है, ठीक है।
यहाँ तक समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके अलावा देखो एक, एक उद्योग है जिसको हम लोग कहते हैं फुटलूज उद्योग। तो स्वच्छंद या फुटलूज उद्योग क्या होता है? फुटलूज उद्योग तो देखो कच्चे माल पर आधारित ना होने के कारण इलेक्ट्रॉनिक उद्योग जो है ये क्या कहलाता है? फुटलूज उद्योग कहलाता है, ठीक है। इसमें आपको रॉ मटेरियल की जो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग है, है ना, ये इलेक्ट्रॉनिक उद्योग ये कच्चे माल पर आधारित नहीं होती है, इसलिए इसको फुटलूज उद्योग के नाम से भी जाना जाता है। अब देखो भारत के सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण उद्योग का योगदान जो है अन्य, है ना, एशियाई उद्योग देशों में अगर देखोगे तो अन्य एशियाई देशों से कम ही है। भारत के में जितना भी उद्योग होता है विनिर्माण उद्योग का जो आप देखोगे कंट्रीब्यूशन है वो बाकी के देशों से कम ही भारत के अंदर में हो रहा है। अब देखो यहाँ पर तीन कंसेप्ट है। एलपीजी रिफॉर्म भारत में आया था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, एलपीजी रिफॉर्म। एल से था लिबरलाइजेशन यानी उदारीकरण। तो हमने क्या किया, उदारीकरण यानी लिबरलाइजेशन किया, हमने अपने दरवाजे खोल दिए, है ना, हमने अपने दरवाजों को खोल दिया ताकि बाहर के लोग जो है यहाँ पर आकर के फैक्ट्रियां लगा सके। ये हुआ एलपीजी लिबरलाइजेशन, ठीक है। दूसरा है भैया प्राइवेटाइजेशन, तीसरा है ग्लोबलाइजेशन। तो ग्लोबलाइजेशन को समझते हैं, ग्लोबलाइजेशन को हिंदी में कहते हैं वैश्वीकरण, ठीक है। वैश्वीकरण एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंदर में आप अपनी अर्थव्यवस्था को दुनिया की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ देते हो, विश्व अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ते हो, और उद्योगों का स्वामित्व, नियंत्रण और प्रबंधन का निजी क्षेत्र के अंतर्गत किया गया किया जाना जो है निजीकरण कहलाता है। जब आप जो उद्योग है सरकार चला रही है, जितनी सारी फैक्ट्रियां हैं सरकार के अंदर में, अगर आप उसको प्राइवेटाइज कर देते हो, दूसरी कंपनी है ना बोली लगा करके डाक पर उसको ले सकती है तो या, या फिर उसको परचेज कर सकती है, तो ये इसको हम लोग निजीकरण कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वैश्वीकरण से स्वदेशी उद्योगों पर जो है प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा था। वैश्वीकरण से स्वदेशी जो उद्योग थे इस पे क्या हो रहा था, प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा था। और उद्योगों से चार प्रकार के प्रदूषण होते हैं, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, भूमि प्रदूषण और साथ ही साथ ध्वनि प्रदूषण, ध्यान में रखिएगा। और प्रदूषण से मानव स्वास्थ्य पर जो है प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ये तो आप जानते हो। विभिन्न प्रकार की बीमारियां भी उत्पन्न होती है। आपको याद होगा मिथाइल आइसोसाइनेट गैस के बारे में, और ये एग्जामिनेशन में आपको पूछा था कि मिथाइल आइसोसाइनेट गैस जो है ये कहाँ से निकली थी, तो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, है ना, वहां से निकली थी। और ये एक विषैला गैस था जिसका रिसाव जो है हो गया था, ठीक है, मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था। तो ये थे आपके थ्योरी के पार्ट। चलिए अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस लगा लेते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन आपके सामने रहा, चलिए क्वेश्चंस लगाते हैं। पचपन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, उसको लगा करके देखते हैं कितना आपको आता है। पचपन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन उद्योगों की स्थिति के निर्धारण में महत्वपूर्ण है। उद्योग की स्थिति के निर्धारण में कौन सा महत्वपूर्ण है? देखो जब उद्योग लगाओगे ना तो आप बाजार देखोगे, आप क्या देखोगे, हम बाजार देखेंगे, हम जनसंख्या, हम जनसंख्या देखेंगे, हम पूंजी देखेंगे, लेकिन क्या हम जलवायु देखेंगे, क्लाइमेट कैसा है? नहीं, तो आंसर हमारा हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर। अगला सवाल है, कहता है निम्नलिखित में से कौन उद्योग जनित जो खनिज पर आधारित है, कौन सा उद्योग है जो खनिज पर आधारित है? खनिज पर आधारित उद्योग कौन सा है? आप देखिएगा, सूती वस्त्र, चीनी वस्त्र, जूट या फिर लोहा। तो जूट देखो खेती से होता है, चीनी खेती से होता है, सूती वस्त्र भी कॉटन खेती से होता है, लेकिन खनिज से लोहा इस्पात उद्योग जो है ये खनिज से होता है। अगला सवाल देख लेते हैं, तीसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित उद्योगों में से कौन सी कृषि पर आधारित नहीं है? यह सवाल कई बार पूछा गया, वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है, कृषि पर आधारित नहीं है। तो देखो सूती वस्त्र ये कॉटन पर आधारित है, कॉटन है तो कॉटन पर आधारित है, ये कृषि पर आधारित है, ठीक है। देखो उसके बाद चीनी, ये भी आपका कृषि पर आधारित है, कृषि पर आधारित है। जूट वस्त्र ये भी आपका कृषि पर आधारित है। बस सीमेंट जो है ये आपका कृषि पर आधारित नहीं है, तो तीसरा का आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। सवाल पूछा निम्नलिखित उद्योगों में से कौन सी कृषि पर आधारित नहीं है, तो बी नंबर हो जाएगा कि भैया सीमेंट जो है ये नहीं है। अगला सवाल क्वेश्चन पढ़िए, कहता है निम्नलिखित में से कौन छोटे पैमाने का उद्योग है? कैसे डिसाइड करेंगे कौन छोटे पैमाने का उद्योग है? तो आप गौर से देखिए, चीनी उद्योग, कागज उद्योग, विद्युत उपकरण उद्योग, सब में बड़ी बड़ी फैक्ट्री लगती है, लेकिन खिलौना उद्योग जो है ये आपकी छोटी फैक्ट्री हो सकती है, तो ये आपका क्या है, छोटे पैमाने का उद्योग हो गया। आगे चलते हैं पांचवा नंबर में। पांचवा नंबर, निम्नलिखित में से कौन उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है? सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग अंतर्गत कौन सा उद्योग आता है? तो याद रखिएगा बोकारो लौह इस्पात उद्योग आता है, ठीक है, बोकारो लौह इस्पात उद्योग। अगला सवाल कहता है निम्न में से कौन निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है? निजी क्षेत्र की कंपनी कौन नहीं है? निजी क्षेत्र की कंपनी कौन नहीं है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेल। सेल जो है निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है। अगला सवाल है भारत में पहली सूती मिल कहाँ स्थापित हुई थी? मैंने बताया था आपको सूती मिल के बारे में आपसे सवाल पूछा ही जाएगा। देखो मैंने भी पूछ लिया, सूती मिल जो है कहाँ स्थापित हुई थी? मुंबई में। सूती मिल बोलेगा तो मुंबई और जूट मिल बोलेगा तो कलकत्ता, ठीक है। आगे चलते हैं, कहता है मुंबई में प्रथम सूती कपड़ा मिल की स्थापना जो है वो किस वर्ष हुई थी? पहली सूती कपड़ा मिल जो है भारत के अंदर में किस वर्ष बनी थी, है ना? पहली सूती मिल जो है वो कब बनी थी? आठवां नंबर प्रश्न, आंसर क्या हो जाएगा? अठारह सौ चौवन ईस्वी में बनी थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है पहली आधुनिक सूती मिल मुंबई में स्थापित की गई क्योंकि मुंबई एक पतन था, यह कपास उत्पादन क्षेत्र में निकट था, मुंबई से में पूंजी उपलब्ध थी, तो आंसर होगा उपयुक्त सभी, ये सभी कारण है कि भैया मुंबई में ही किया गया। अगला सवाल है इनमें कौन सूती वस्त्र उत्पादन में अग्रणी है? सूती वस्त्र उत्पादन में कौन सा अग्रणी है? ठीक है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन सा अग्रणी है? मुंबई अग्रणी है, तो आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला सवाल देख लेते हैं, सूती वस्त्रों की राजधानी जो है, सूती वस्त्र की राजधानी, ठीक है, सूती वस्त्रों की राजधानी किसको कहा जाता है? ग्यारहवां नंबर में देखो सूती वस्त्र की राजधानी जो कहा जाता है वो आपका होता है मुंबई को, ठीक है। अगला सवाल है उत्तर भारत का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? अभी थोड़ी देर पहले बताया था उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसको कहते हैं? उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहते हैं सी कानपुर को। चलिए अगला सवाल है, उत्तर भारत का प्रथम वस्त्र पार्क कहाँ स्थित किया गया है? उत्तर भारत का प्रथम वस्त्र पार्क जो है ये कहाँ पर स्थित किया गया है? तो आप देखेंगे कि जो ये विकसित किया गया है वो आपका तमिलनाडु के अंदर में किया गया है, ठीक है। अगला सवाल, ऊनी वस्त्र के उत्पादन में है ना किस राज्य का प्रथम स्थान रहा, किस राज्य का प्रथम स्थान रहा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, पंजाब का, ठीक है। अगला सवाल है, पाश्मीना ऊन किस गवर्नर, किस जानवर की बालों से प्राप्त किया जाता है? पाश्मीना ऊन, ठीक है, पाश्मीना ऊन जो है किस जानवर की बालों से प्राप्त किया जाता है? पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन, फिफ्टीन नंबर, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर, बकरी, ठीक है। अगला सवाल है, चीनी उत्पादन में कौन राज्य भारत में सबसे आगे है? तो यूपी सबसे आगे है आपका, ठीक है। अगला सवाल कहता है भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहा जाता है? वाह क्या बात है, शक्कर का कटोरा किसको कहा जाता है? याद रखिएगा शक्कर का कटोरा यूपी को ही कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन उपभोक्ता उद्योग है? उपभोक्ता उद्योग कौन सा है? उपभोक्ता यानी आप प्रोड्यूस करते हो और कंज्यूमर इसको खरीदता है और इसको यूज करता है, ठीक है। अठारह नंबर में करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, चीनी उद्योग, ठीक है, खाता है ये। अगला सवाल है, आधुनिक उद्योग विकास की कुंजी किस उद्योग को माना जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, लौह इस्पात उद्योग को। अगला सवाल देख लेते हैं, भारत में सबसे पहले स्थापित लौह इस्पात कंपनी निम्नलिखित में से कौन है? बीसवां नंबर प्रश्न तक आ चुके हैं। कहते हैं Tata iron and steel company है, 1907 में स्टेब्लिश हुई थी। अगला सवाल है, जमशेदपुर, दुर्गापुर, भिलाई और आ, सलेम है ना किस उद्योग के केंद्र हैं? इक्कीसवां नंबर प्रश्न याद रखिएगा, ये जो है आपका किस उद्योग का केंद्र होगा? ये सब आयरन एंड स्टील कंपनी का उद्योग होगा। अगला सवाल है, Tata iron and steel company की स्थापना जो है वो किस वर्ष हुई थी? तो 1907 ईस्वी में हुई थी। अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया आपको, थ्योरी में भी था। अगला क्वेश्चन है, जमशेदपुर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? जमशेदपुर जो है किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? 23 नंबर में। तो जमशेदपुर उद्योग है भैया किसके लिए? लौह इस्पात के लिए। करेक्ट आंसर होगा सी, लौह इस्पात। कहता है Tata iron and steel company को जल की आपूर्ति किस नदी से की जाती है? ठीक है, कौन सी नदी से की जाती है? 24 नंबर याद रखिएगा, स्वर्ण रेखा नदी से की जाती है, स्वर्ण रेखा नदी से। चलिए यहाँ पर हम लोग सिर्फ 25 क्वेश्चन करेंगे, आपको बाकी के क्वेश्चन एसपी नोट्स में मिल जाएंगे। और भी क्वेश्चन जो है एसपी नोट्स में हमने डलवा दिया है, तो वहाँ पर आपको 35 और क्वेश्चन मिल जाएंगे। यहाँ से यहाँ पर सिर्फ 25 क्वेश्चन हम लोग करेंगे। कितने क्वेश्चन करेंगे? सिर्फ 35 क्वेश्चन। बताइए 25 नंबर में 25 का आंसर क्या होगा? देखो 25 का यहाँ पर जितने भी लोगों का आंसर आ रहा है, विश्वेश्वरैया लोहा और इस्पात उद्योग किस स्थान पर अवस्थित है? तो देखिए ये जो अवस्थित है ये आपको कहाँ पर अवस्थित मिलेगा? ये आपको अवस्थित मिलेगा ए नंबर भद्रावती कर्नाटक के अंदर में। और देखिए ये आपके एसपी नोट्स है जो आपको अभी ऑफर चली निन्यानवे रुपये में आ रही है। सीबीटी टेस्ट भी मात्र निन्यानवे रुपये में आ रही है। ऐप डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कर लीजिए, फिर अंदर जाइए, पहला ऑप्शन पेड कोर्स का है, यहाँ पर बाय now कर लीजिए और फिर यहाँ से पे ऑनलाइन करके यहाँ से जो है आप बैच को परचेज कर पाएंगे। ठीक है, ये हमारा नंबर दिया हुआ है, कोई दिक्कत हो तो इस पर संपर्क जरूर कीजिएगा। और बाकी ये तो बीएड वाली बैच है, आप सभी लोग जानते हो।
चलिए मिलते हैं फिर अगली क्लास में। Thank you so much. और यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि ये जो टेलीग्राम चैनल है the rate dream Sewak teachers लिख करके जरूर ज्वाइन होइएगा और ड्रीम सेवक आई लिख करके ये ऐप को जरूर इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक।